तो hello student, welcome back to my channel Samrat Academy. तो दोस्तों मेरा नाम आकाश और ये video आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस video में हम बात करेंगे class 10th samajik vigyan के very very most important question, जो कि 2022 board exam में आप लोगों को 100% पूछा जाएगा। ठीक है, ये video आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें आप लोगों का 70 नंबर बिल्कुल पक्का हो जाएगा और ये प्रश्न पेपर में ज़रूर से पूछा जाएगा। ठीक है, टारगेट हम लोग का इस साल आप लोगों को 90% टारगेट बना के हम लोग तैयारी करा रहे हैं अच्छे तरीके से, ताकि 90% 1% नीचे ना आ पाए। ठीक है, लेकिन ईमानदारी से अगर आप पढ़ते हैं, डेली वीडियोस देखते हैं, ईमानदारी से पढ़ते हैं, जितना भी बताया जा रहा है उसको नोट करते हैं, 100% ये जो टारगेट है आप लोगों का अचीव हो जाएगा। ठीक है, तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों आइए video की स्टार्ट करते हैं। Very very most important questions कराए जाएंगे आज की video में, तो video को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना और video को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड के साथ, ताकि आपके फ्रेंड भी हमसे जुड़ पाएँ और वो भी अच्छे से तैयारी कर पाएँ। तो आइए क्वेश्चन नंबर पहले की तरफ चलते हैं। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थी, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जैसा कि देख पा रहे हैं, very very most important question मैं आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ। samajik vigyan का। samajik vigyan में 1% दिक्कत नहीं होगी, ठीक है, आप लोगों को बस समझते रहिए। कह रहा है कि निरंकुशवाद से क्या तात्पर्य है। वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार प्रीवियस पेपर में पूछा गया प्रश्न है। ठीक है, कि निरंकुशवाद से क्या तात्पर्य है, तो बहुत ही सिंपल जवाब देंगे आप इसका, और मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार इसको लिखना भी है, कैसे याद करना है। जैसे पूछा निरंकुशवाद से आप क्या तात्पर्य है, ठीक है, या निरंकुश, निरंकुशवाद से आप क्या समझते हैं, क्या तात्पर्य, बात एक ही है। उत्तर कैसे लिखेंगे, एक ऐसी सरकार या शासन व्यवस्था जिसका सत्ता पर किसी प्रकार का कोई अंकुश नहीं होता, ऐसी सरकार जनता के अनुकूल कार्य नहीं करती है। यह अत्यंत केंद्रीकृत सैन्य बल पर आधारित और दमनकारी सरकारें होती थीं। कह रहा है कि निरंकुशवाद से यह तात्पर्य है कि एक ऐसा सरकार या एक ऐसी शासन व्यवस्था जिसका सत्ता पर किसी प्रकार का कोई अंकुश नहीं होता था, जो जैसी मर्जी वैसी अपनी सरकार चलाती थी। कह रहा है कि ऐसी सरकार जनता के अनुकूल कार्य करती थी, अनुकूल कार्य करती थी, जनता के अनुकूल कार्य नहीं करती थी। कह रहा है कि जनता के अनुकूल कार्य नहीं करती थी, इसका मतलब जनता जैसी चाहती थी वैसा कार्य नहीं करता था, वो अपने विपरीत प्रतिकूल कार्य करता था। जैसे जनता चाहती थी कि ये काम हो तो वो नहीं, वो अपना विपरीत काम करते थे। और कह रहा है कि यह अत्यंत केंद्रीकृत सैन्य बल पर आधारित और दमनकारी सरकारें होती थी। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि निरंकुशवाद से आप क्या तात्पर्य है। यहाँ तक सारी चीज़ें अच्छी तरीके से क्लियर हो गई होंगी। क्वेश्चन नंबर पहला, ठीक है, आराम से आप इसको क्वेश्चन को नोट करके लिख लीजिएगा, क्योंकि वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट ये प्रश्न है। ठीक है, चलिए इसी के साथ हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर दूसरे की तरफ। और क्वेश्चन नंबर दूसरा है कि जनमत संग्रह क्या है। ठीक है, जनमत संग्रह क्या है? तो ये जानते हैं जनमत संग्रह क्या है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि जनमत संग्रह एक प्रत्यक्ष मतदान है। जनमत संग्रह एक क्या है? प्रत्यक्ष मतदान है, जिसके जरिए एक क्षेत्र के सभी लोगों से एक प्रस्ताव को स्वीकार या अस्वीकार करने के लिए पूछा जाता है। जैसे कह रहा है कि एक क्षेत्र के सभी लोगों को इकट्ठा कर कर उनसे एक प्रस्ताव को स्वीकार या अस्वीकार करने के लिए पूछा जाता है और वो जवाब देते हैं, वही आपका जनमत संग्रह एक या प्रत्यक्ष मतदान है, उसी को हम जनमत संग्रह कहते हैं। ठीक है, जनमत संग्रह का मतलब यह चीज़ होता है कि प्रत्यक्ष मतदान है। इसके मतलब होता है कि हर एक क्षेत्र के सभी लोगों को इकट्ठा कर कर एक प्रस्ताव को स्वीकार या अस्वीकार करने के लिए क्या किया जाता है, पूछा जाता है, उसी को जनमत संग्रह कहते हैं। ठीक है, उनकी भीड़ को इकट्ठा करना, ठीक है, क्षेत्र के लोगों को इकट्ठा करना एक जनमत संग्रह कहलाता है और यह प्रत्यक्ष मतदान होता है। और इसमें यह पूछा जाता है किसी भी प्रस्ताव को स्वीकार करने के लिए या अस्वीकार करने के लिए पूछा जाता है। ठीक है, क्लियर। चलिए तो क्वेश्चन नंबर दूसरा, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरे की तरफ देखिए। कह रहा है कि निरजातीय शब्द का अर्थ बताइए। निजातीय शब्द का अर्थ क्या है? वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो एक साझा नस्ली, जनजातीय या सांस्कृतिक उद्गम अथवा पृष्ठभूमि जिसे कोई समुदाय अपनी पहचान मानता है। कह रहा है कि नृजातीय शब्द का अर्थ यह है कि एक साझा नस्ली, जनजातीय या सांस्कृतिक उद्गम अथवा पृष्ठभूमि जिसे कोई समुदाय अपनी पहचान मानता है, उसी को नृजातीय शब्द कहते हैं। ठीक है, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा निर्जातीय शब्द। इसके बाद वाला प्रश्न वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है, जैसा कि आप लोग भी जानते हैं उदारवाद क्या है, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। ठीक है, उदारवाद जिसे हम बोलते हैं लाइब्रे-, लाइब्रेलिज्म। ठीक है, उदारवाद कह रहा है उदारवाद लाइब्रेलिज्म शब्द का हिंदी रूपांतरण है। लाइब्रेलिज्म शब्द कहाँ से? लैटिन भाषा के लाइबर पर आधारित है, जिसका अर्थ है क्या? स्वतंत्रता। नए मध्य वर्गों के लिए उदारवाद का मतलब था व्यक्ति के लिए आजादी और कानून के समक्ष सबकी बराबरी। ठीक है, कह रहा है कि जिसका उदारवादी जिसका लाइबर पर आधारित था और जिसका अर्थ यह था कि स्वतंत्रता। नए मध्यम नए मध्य वर्गों के लिए क्या उदारवाद का मतलब था कि व्यक्ति के लिए आज़ादी और कानून के समझ क्या सबकी बराबरी ही क्या कहलाती है, उदारवाद कहलाती है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है प्रश्न, यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको नोट करना है। आई होप आपने क्लियर कर लिया होगा। इन प्रश्नों को लिख कर और याद करके ये आपको बोर्ड एग्जाम 2022 बोर्ड एग्जाम में पहुंचना है। अच्छे से इसको याद कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है question number four. I hope clear हो गया होगा। आइए क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ बढ़ेंगे और समझते हुए अच्छे तरीके से चलेंगे। बहुत सारा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस होने वाला है। ठीक है, तो सभी को अच्छे से आपको नोट करना है और अच्छे से याद करके जाना है। जैसे कह रहा है कि रोलेट एक्ट क्या था, रोलेट एक्ट क्या था, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि रोलेट एक्ट क्या था। तो आप उत्तर क्या लिखेंगे कि रोलेट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में पारित एक ऐसा कानून था जिसमें भारतीयों पर किसी तरह के मुकदमे को चलाए बिना शंका के आधार पर गिरफ्तार कर दें, कर दो साल तक जेल में बंद किया जा सकता था। देखिए रॉलेट एक्ट क्या था कि इसे 1919 में पारित किया गया और एक ऐसा कानून था कि जिसमें भारतीयों पर, हमारे भारतीयों पर किसी तरह के मुकदमे चलाए बिना शंका के आधार पर गिरफ्तार कर लेते थे। अगर किसी व्यक्ति पर शंका लग जाता था कि यह काम किया होगा तो उसको जांच पड़ताल नहीं, सिर्फ शंका के आधार पर इसको क्या गिरफ्तार कर कर और दो साल की जेल कर दिया जाता था उसको, ठीक है। यही रोलेट एक्ट था जो कि उन्नीस सौ उन्नीस में क्या हुआ, पारित हुआ था, ठीक है। तो आई होप आपको क्वेश्चन नंबर फाइव क्लियर हो गया होगा अच्छी तरीके से, नो डाउट आपको होना चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। कह रहा है कि भारत आने के बाद गांधी जी द्वारा चलाया गया पहला आंदोलन कौन सा था? भारत आने के बाद गांधी जी द्वारा चलाया गया पहला आंदोलन कौन सा था? वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, इसको आपको किसी कीमत पे तैयार करके जाना है, बहुत बार पूछा गया है, बहुत बार एग्जाम में, ठीक है। तो भारत आने के बाद गांधी जी द्वारा चलाया गया आंदोलन कौन सा था? तो उत्तर लिखेंगे कि दक्षिणी अफ्रीका से भारत लौटने के बाद गांधी जी ने 1916 ईस्वी में, दक्षिण अफ्रीका से जब भारत लौटे गांधी जी, तो इसके बाद 1916 ईस्वी में बिहार के चंपारण से पहले सत्याग्रह आंदोलन की शुरुआत की और यहाँ के किसान नील की खेती के विरोध में आंदोलन चला रहे थे, चला रहे थे। कह रहे हैं कि दक्षिण अफ्रीका से जब भारत लौटे गांधी जी तो 1916 में बिहार के चंपारण से पहला सत्याग्रह उन्होंने आंदोलन शुरुआत किया और यह किसान नील की खेती के विरोध में आंदोलन चला रहे थे। तो यही सिंपल जवाब इसका है, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको याद करके ही आप एग्जाम में जाइएगा, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। आइए क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ बढ़ चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन बहुत ही प्यारा प्रश्न है, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है कि स्वदेशी आंदोलन की प्रेरणा से अबंद्रनाथ टैगोर ने भारत माता की विख्यात छवि को किसी प्रकार चित्रित किया। स्वदेशी आंदोलन की प्रेरणा से अबंद्री अबीन्द्रनाथ टैगोर ने भारत माता की विख्यात छवि को किस प्रकार चित्रित किया? तो देखिए उत्तर क्या लिखेंगे, इस पेंटिंग में, इस पेंटिंग में भारत माता को एक सन्यासिनी के रूप में दर्शाया गया है, ठीक है। वह शांत, गंभीर, देवी और आध्यात्मिक गुणों से युक्त दिखाई देती है। इस मात्र छवि के प्रति श्रद्धा और राष्ट्रवाद में आस्था का प्रतीक माना जाने लगा, ठीक है। तो यह उत्तर है क्वेश्चन नंबर सेवन का, जो कि वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है, प्रश्न बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट है, तो इसको अच्छे तरीके से रीड करके ही आप पहुंचे 2022 एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर सेवन को इसको नोट कर लीजिएगा। कह रहा है कि इस पेंटिंग में भारत माता को क्या एक सन्यासिनी के रूप में दर्शाया गया है और वह शांत, गंभीर और देवी और आध्यात्मिक गुणों से क्या है युक्त दिखाई देती हैं और इस मात्र छवि के प्रति श्रद्धा को राष्ट्रवाद में क्या आस्था का प्रतीक माने जाने लगा।
चलिए क्वेश्चन नंबर एट की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर एट जो कि वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, कह रहा है कि अठारह सौ उनसठ के इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट की कोई एक विशेषता लिखिए। कह रहा है कि अठारह सौ उनसठ के इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट की कोई एक विशेषता लिखना है। तो उत्तर क्या लिखेंगे कि बागान में काम करने वाले मजदूरों को बिना इजाजत बागान से बाहर जाने की छूट नहीं होती। क्या करा है, बागान में काम करने वाले मजदूरों को बिना इजाजत बागान से बाहर जाने की छूट नहीं होती। ठीक है, तो एक विशेषता पूछा था जो कि हमने यहाँ पे आपको बता दिया। Very most important question number eight. ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन। अब क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोल रहा है यहाँ पे देखिए कि स्थिर विनिमय दर प्रणाली से क्या तात्पर्य है। कह रहा है कि स्थिर विनिमय दर प्रणाली से क्या तात्पर्य है। प्रश्न वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिएगा कि स्थिर विनिमय दर प्रणाली से क्या तात्पर्य है। उत्तर क्या लिखेंगे कि जब विनिमय दर स्थिर होती है, जब विनिमय दर क्या होती है, स्थिर होती है, और उनमें आने वाले उतार चढ़ाव को नियंत्रित करने के लिए सरकारों को हस्तक्षेप करना पड़ता है, तो ऐसी विनिमय दर को स्थिर विनिमय दर कहा जाता है। कह रहा है कि जब विनिमय दर स्थिर होती है, जब विनिमय दर में क्या होती है, स्थिर होती है, और उनमें आने वाले उतार चढ़ाव को नियंत्रित करने के लिए सरकारों को क्या करना पड़ता है, हस्तक्षेप करना पड़ता है, तो ऐसी विनिमय दर को क्या, स्थिर विनिमय दर कहा जाता है। बहुत ही सिंपल जवाब है इसका, और आसानी से इसको लिख कर अच्छे से याद कर लीजिएगा कि वो प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि स्थिर विनिमय दर प्रणाली से क्या समझते हैं। ठीक है, तो आई होप क्लियर होगा question number nine. Question number ten की तरफ बढ़ चलेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन जो कि वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है कि आयात शुल्क से क्या तात्पर्य है। वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न, आयात शुल्क से मैं स्टार बना देता हूँ, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। आयात शुल्क से क्या तात्पर्य है, तो क्या उत्तर लिखेंगे कि किसी दूसरे देश से आने वाली चीजों पर वसूल किया जाने वाला शुल्क या कर या शुल्क उस जगह लिया जाता है जिस जगह से वह चीज देश में प्रवेश करती है, यानी सीमा पर, बंदरगाह पर या हवाई अड्डे पर। कह रहा है आयात शुल्क मतलब कि किसी दूसरे देश से आने वाली चीज़ें और किसी दूसरे देश से हमारे देश में कोई चीज़ आ रही है तो उस देश के जहाँ से वो चीज़ें आ रही हैं वहाँ के सीमा पर, वहाँ के बंदरगाह पर, वहाँ के हवाई अड्डे पर एक शुल्क लिया जाता है। ठीक है, उसी शुल्क को आयात शुल्क कहते हैं। ठीक है, जिसे टैक्स कहते हैं। ठीक है, तो आई होप आपको क्वेश्चन नंबर टेन अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। तो क्वेश्चन नंबर टेन क्लियर हो गया। तो आइए क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन जो कि वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट ये भी प्रश्न है कि रेशम मार्ग क्यों महत्वपूर्ण था। देखिए वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है।
रेशम मार्ग क्यों महत्वपूर्ण था? तो उत्तर क्या लिखेंगे कि रेशम मार्ग एक ऐसा मार्ग था जो एशिया के विशाल भागों को परस्पर जोड़ने के साथ ही यूरोप तथा उत्तरी अफ्रीका से जा मिलता था। यह मार्ग ईसा पूर्व में ही अस्तित्व में आ चुका था और लगभग पंद्रहवीं शताब्दी तक अस्तित्व में था। इस मार्ग से अधिकांशतः रेशम का व्यापार होता था, इसलिए इसे रेशम मार्ग कहा जाता था। देखिए, रेशम मार्ग की खासियत क्या थी कि जो रेशम मार्ग था ना, एक ऐसा रास्ता था जो कि एशिया के विशाल भागों को परस्पर जोड़ने के साथ ही एशिया के विशाल भागों को वो क्या करता, जोड़ता था और उसके साथ ही साथ यूरोप तथा उत्तरी अफ्रीका से भी क्या करता था, वो मिलता था वो रास्ता। और यह मार्ग ईसा पूर्व में ही क्या किया था, अस्तित्व में आ चुका था और लगभग पंद्रहवीं शताब्दी तक अस्तित्व में था। और इस मार्ग से अधिकांशतः रेशम का व्यापार होता था, इसलिए इसका नाम क्या रख दिया गया, रेशम मार्ग कहा जाता था, उसका नाम रख दिया गया रेशम मार्ग। तो very most important question number eleven बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इस प्रश्न को आपको तैयार करके ही आपको 2022 बोर्ड एग्जाम में पहुंचना है। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ बढ़ेंगे, जो कि वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है कि जब हम कहते हैं कि सोलहवीं सदी में दुनिया सिकुड़ने लगी थी तो इसका क्या मतलब है। कह रहा है कि जब हम कहते हैं कि सोलहवीं सदी में दुनिया सिकुड़ने लगी थी तो इसका क्या मतलब है। तो उत्तर क्या लिखेंगे कि यहाँ दुनिया के सिकुड़ने का मतलब है कि विश्व के विभिन्न महाद्वीपों के व्यक्तियों के मध्य पारस्परिक संबंधों में वृद्धि होना। यहाँ दुनिया के सिकुड़ने का मतलब यह है कि विश्व के विभिन्न महाद्वीपों के व्यक्तियों के मध्य पारस्परिक संबंधों में क्या होना, वृद्धि होना। ठीक है, तो I hope आपको क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्लियर हो गया होगा। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। अब हम बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न नंबर तेरह की तरफ। अब प्रश्न नंबर तेरह देखिए, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। प्रश्न क्या बोल रहा है कि भारत में सबसे अधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है, इसका निर्माण किस प्रकार हुआ था। वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है कि भारत में सबसे अधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है, इसका निर्माण किस प्रकार हुआ था। तो आइए जान लेते हैं कि भारत में सबसे अधिक जलोढ़ मिट्टी, भारत में सबसे अधिक जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। इसका निर्माण नदियों द्वारा लाए गए अवसादों से हुआ है। इनका निर्माण कहाँ से, नदियों के द्वारा लाए गए अवसादों से हुआ है और यह बहुत अधिक उपजाऊ तथा गहन कृषि योग्य होती है। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि भारत में सबसे अधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है, जलोढ़ मिट्टी, जो कि इसका निर्माण कहाँ से हुआ, नदियों के द्वारा बहाए गए अवसादों से हुआ है और यह बहुत ही उपजाऊ और गहन कृषि के योग्य होता है। तो I hope question number तेरह क्लियर हो गया होगा आप लोगों को अच्छे तरीके से। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ बढ़ेंगे और question number fourteen very most important प्रश्न है।
कह रहा है कि किन आधारों पर भारत की मृदाओं को बांटा जा सकता है। कह रहा है कि किन आधारों पर आप भारत की मृदाओं को बांट सकते हैं। वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट, बहुत बार प्रश्न पूछा गया है यह कि किन आधारों पर भारत की मृदाओं को बांटा जा सकता है। तो देखिए उत्तर में क्या लिखेंगे आप कि मृदा बनने की प्रक्रिया को निर्धारित करने वाले तत्वों, उनके रंग, गहराई, गठन, आयु व रासायनिक और भौगोलिक गुणों के आधार पर भारत की मृदाओं को अनेक प्रकारों में बांटा जा सकता है। देखिए मृदा बनने की प्रक्रिया को निर्धारित करने वाले किन के उनके रंग पे, उनके गहराई पर, उनके गठन, आयु और रासायनिक और भौगोलिक गुणों के आधार पर हम क्या कर सकते हैं, भारत की मृदाओं को अनेक प्रकारों में क्या कर सकते हैं, बांट सकते हैं। तो I hope आपको क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्लियर हो गया होगा। वही पूछा है कि किन आधारों पर भारत की मृदाओं को बांटा जा सकता है, तो इनके आधारों पर हम भारत की मृदाओं को क्या कर सकते हैं, बांट सकते हैं। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो कि वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कह रहा है कि भारत में कौन कौन सी मृदाएं पाई जाती हैं। कह रहा है कि हमारे भारत में कौन कौन सी मृदाएं पाई जाती हैं, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो आप उत्तर लिखेंगे भारत में जलोढ़ मृदा पाई जाती है, काली मृदा, लाल व पीली मृदा, लेटराइट मृदा और वन मृदा पाई जाती है। भारत में जलोढ़ मृदा, काली मृदा, लाल व पीली मृदा, लेटराइट मृदा और वन मृदा पाई जाती है। ठीक है, तो I hope clear हो गया होगा। Question number fifteen very most important प्रश्न है, याद कर लीजिएगा सभी प्रश्नों को। ठीक है, चलिए आइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए, बोला है कि चादर अपरदन किसे कहते हैं। वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, चादर अपरदन किसे कहते हैं। तो उत्तर क्या लिखेंगे कि कई बार जल विस्तृत क्षेत्र को ढके हुए ढाल के साथ नीचे की ओर बहता है। कई बार जल जो है विस्तृत क्षेत्र को ढके हुए ढाल के साथ नीचे की ओर क्या है, बहता है। ऐसी स्थिति में इस क्षेत्र की ऊपरी मृदा घुलकर जल के साथ बह जाती है। जल के साथ ये बह लिखा है, जल के साथ बह जाती है, उसे चादर अपरदन कहा जाता है, उसे चादर अपरदन कहा जाता है। क्लियर हो गया होगा आप लोगों को क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ बढ़ चलते हैं, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। कह रहा है पवन अपरदन किसे कहते हैं। वो तो चादर अपरदन था, ये कह रहा है पवन अपरदन किसे कहते हैं। तो पवन द्वारा मैदान अथवा ढालू क्षेत्र से मृदा को उड़ा ले जाने की प्रक्रिया को पवन अपरदन कहा जाता है। कह रहा है कि पवन के द्वारा, हवा के द्वारा जो हमारा मैदान और ढालू क्षेत्र है उस पर जो मृदा होती है उस मृदा को उड़ा ले जाने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, पवन अपरदन कहते हैं। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कि पवन अपरदन किसे कहते हैं। तो जैसा कि आपने देखा कि इस video में हमने क्वेश्चन सेवनटीन तक सत्रह क्वेश्चन महत्वपूर्ण डिस्कस किया है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर ये प्रश्न तैयार कर लेते हैं तो समझ लीजिए कि बहुत कम से कम पाँच या सात क्वेश्चन यहाँ से आने वाले हैं और जो कि बहुत ही अच्छा स्कोर कर पाएंगे आप दो हज़ार बाईस बोर्ड एग्जाम में, अगर ईमानदारी से आपने क्वेश्चन को नोट किया है और अच्छे से रीड किया है, पढ़ लेके जाएंगे तो। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, वीडियो कैसी लगी बताइए। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और मिलेंगे एक प्यारे से नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।